पूर्व नागपुरातून नितीन गडकरी यांना मोठ्या मतांच्या संख्याने निवडून देणार, त्याकरिता पूर्व नागपूरच्या भाजप कार्यकर्त्यांनी तयारी सुरू केली आहे, असं मत VKB न्यूजशी बोलताना पूर्व नागपूरचे आमदार कृष्णा खोपडे यांनी व्यक्त केलं.
लोकसभा 2024 का आगाज हो चुका है और NAGPUR में भारतीय जनता पार्टी ने फिर तीसरी बार नितिन गडकरी पर दाव लगाया है। अगर बात की जाएगी उनके कार्यों की तो उनका कार्य अपने आप में एक बेशुमार है और कई बार विपक्ष भी उनके कार्य की सराहना करते हुए देखा गया है। इस देश में विकास के नाम से अगर उन, उनकी बात की जाएगी गडकरी जी की, तो उनको रोड करी पुल करी के नाम से जाना जाता है। लेकिन NAGPUR के स्थानिक जो कार्यकर्ता है, उनके चहीते जो विधायक है, वो उनके बारे में क्या सोचते हैं, इसका जायजा लेने के लिए आज हम आए हुए हैं पूर्व NAGPUR के विधायक श्री कृष्णा जी खोपड़े के तरफ। अ, भाऊ, फिर से तीसरी बार नितिन जी गडकरी को उम्मीदवारी दी गई है, कितने खुश है और किस तरह का, किस तरह से उनकी जीत आप देखना चाहेंगे?
NAGPUR शहर के, के इतिहास में 2014 से इसकी शुरुआत हुई है। 2014, 2019 और 2024 के जितने भी चुनाव हुए, लोकसभा हो, विधानसभा हो, महानगर पालिका हो या फिर से लोकसभा के चुनाव हो, इसमें भारतीय जनता पार्टी का प्रत्येक कार्यकर्ता, प्रत्येक हमारा प्रमुख, ये भारतीय जनता पार्टी का संगठनात्मक ढांचा हो, भारतीय जनता पार्टी का पार्टी के बाकी विषय कार्यकर्ताओं का क-, स-, सम्मेलनों, कार्यकर्ताओं के काम हो, हम निश्चित रूप से हर समय चुनाव के ही मोड़ में रहते हैं। और इसीलिए NAGPUR शहर में के अंदर गडकरी जी आज हमारे सबके उम्मीदवार हैं और मैं निश्चित रूप से आपको दावे के साथ कह रहा हूँ कि ये 2024 का यह चुनाव आज तक के सारे रिकॉर्ड ब्रेक करके गडकरी साहब बड़े पैमाने पर लाखों मतों से चुन के लोकसभा में जाएंगे। उसका मुख्य कारण ऐसा है कि 2014 के पहले का अगर आप इतिहास देखोगे, 2014 के पहले का आप NAGPUR देखोगे और 2014 के बाद का NAGPUR देखोगे, उसमें जमीन आसमान का फर्क, अ, हुआ है। और आपने ये भी देखा होगा कि गडकरी जी के माध्यम से NAGPUR शहर ही नहीं तो पूरे देश के अंदर उन्होंने डेवलपमेंट किया है। और इसीलिए लोकसभा के पिछले अधिवेशन के अंदर सोनिया गांधी हो, राहुल गांधी हो, कांग्रेस पार्टी हो या विपक्ष का कोई भी नेता हो, लोकसभा के अंदर गडकरी साहब की उन्होंने विकास के माध्यम से इतनी तारीफ की कि शायद देश के इतिहास में पहले ये नेतृत्व ऐसा है नितिन जी गडकरी, जिनका लोकसभा के अंदर आज तक का कोई भी पार्टी के नेता की इतनी तारीफ नहीं हुई जितनी पार्टी भारतीय जनता पार्टी के तो खासदारों ने की है, लेकिन कांग्रेस के और अपक्ष जो विरोधी पक्ष के नेताओं ने भी गडकरी साहब की तारीफ की। उसका मुख्य कारण है कि गडकरी साहब को के नेतृत्व में जो काम इस देश के अंदर हुआ है, गडकरी साहब के नेतृत्व में जो महाराष्ट्र नागपुर का जो विकास का काम हुआ है, नागपुर आज देश के अंदर नंबर वन का विकास का मॉडल ठहरा हुआ है। और इसीलिए नागपुर शहर के छः ही विधानसभाओं के अंदर इतने बड़े पैमाने पर डेवलपमेंट के काम चालू है, इतने बड़े पैमाने पर नागपुर शहर के अंदर प्रोजेक्ट आए, कभी भूतो ना भविष्य किसी ने भी विचार नहीं किया था इस प्रकार के प्रोजेक्ट आए। मेट्रो इतने जल्दी आएंगे और इतने जल्दी दौड़ेगी, ये सपने में भी किसी ने नहीं सोचा था। जिनके मन में इच्छा शक्ति रहती वही कर सकते हैं। और इसीलिए 2014 के बाद जो नागपुर शहर बदला है और उसी के माध्यम से हमारे पूर्व नागपुर में भी बड़े पैमाने पर डेवलपमेंट के काम हुए, बड़े पैमाने पर प्रोजेक्ट भी पू-, पूर्व नागपुर के अंदर आए। पुराना पूर्व नागपुर और आज के पूर्व नागपुर के अंदर ज़मीन आसमान का फर्क है। और उसी का कारण है कि गडकरी जी के सामने कोई कांग्रेस का उम्मीदवार लड़ने के इच्छुक नहीं है, क्योंकि सभी को मालूम है। हमारी तो अपेक्षा थी कि कांग्रेस के नेताओं ने नागपुर शहर के अंदर 25-25 साल आमदार रहे, अनेक साल मंत्री रहे, अभी तक मंत्री रहे, नितिन राउत है, सतीश चतुर्वेदी, ऐसे महान शक्तियों ने उनके साथ में आगे चुनाव लड़ना चाहिए। लेकिन वो सूचक और अनुमोदक तक का ही वो, वो सी-, सीमित आज के तारीख में अपने, अपने को दिख रहे हैं। सूचक और अनुमोदक के तक का ही वो सीमित दिख रहा है। इसका मतलब है कि गडकरी जी के सामने कोई चुनाव लड़ने के लिए तैयार नहीं। अभी किसी को तो भी लड़ाना है, इसलिए वो लड़ाने का प्रयास कर रहे हैं। जिनका नाम सुन रहा हूँ उन्होंने भी 10 बार बोला है कि मेरी च-, लड़ने की इच्छा नहीं है, फिर भी किसको तो भी लड़ाने का वो काम करेंगे। और नागपुर शहर की जनता इस समय 19 तारीख की राह देख रही है और निश्चित रूप से मैं आपको बताता हूँ कि सारे रिकॉर्ड ब्रेक करके गडकरी जी चुन के आएंगे।
आपका सीधा संपर्क नितिन गडकरी से है, इतने बड़े नेता हैं लेकिन सर्वसामान्य की जिंदगी जीते हैं, कभी घमंड नहीं किया उन्होंने, उनकी बातों से स-, साफ तौर पर एक, अ, शालीनता झलकती है। पूर्व नागपुर की अगर जब बात की जाती है तो नितिन गडकरी की जीत में पूर्व नागपुर का सबसे बड़ा हिस्सा रहता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा लीड उनको पूर्व नागपुर से मिलती है। इस बार किस तरह की रणनीति पूर्व नागपुर से आप तैयार कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ के आप स्थानिक आमदार हैं, किस, कित, और कितने की लीड पूर्व नागपुर से मिलेगी ऐसा विश्वास है?
नहीं, पूर्व नागपुर का अगर पुराना इतिहास देखें तो ये कांग्रेस का बाले किला रहा है। नागपुर शहर में कांग्रेस कहीं पर ये नहीं करती थी, लेकिन पूर्व नागपुर में किसी को भी खड़ा किया तो पूर्व नागपुर में चुन के आएंगे, ऐसी परिस्थिति कांग्रेस के इतने सालों के इतिहास में आपने भी देखा और हमने भी देखा और सभी लोगों ने देखा। लेकिन जो परिवर्तन 2009 के बाद जो आया और लोगों को भी समझ में आया कि भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता काम कर सकता है, क्योंकि कांग्रेस ने इतने साल नागपुर शहर को भी अंधकारमय में रखा और पूर्व नागपुर को भी अंधकारमय में रखा, क्योंकि इतने साल रहने के बाद, इतने साल मंत्री रहने के बाद उन्होंने इस पूर्व नागपुर के अंदर एखादा भी प्रोजेक्ट इतने सालों के अंदर नहीं लाया, एखादा भी काम उनके नाम से लिखा जाएगा ऐसा उदाहरण ये कोई पे, पेश भी नहीं कर सकता। और इसलिए 2014 के बाद जो NAGPUR शहर के अंदर और पूर्व NAGPUR में जो डेवलपमेंट हुआ, और इसलिए आज पूर्व NAGPUR का पूरा पूरा चित्र ही विकास के माध्यम से बदल गया है। और इसलिए NAGPUR शहर के छः ही विधानसभा में 2014 में भी पूर्व NAGPUR नंबर वन पे था, 2019 में भी पूर्व NAGPUR नंबर वन पे था और 2024 में भी पूर्व NAGPUR नंबर वन पे रहेगा। गडकरी जी के माध्यम से, देवेंद्र जी के माध्यम से इतने बड़े पैमाने पर एक सामान्य कार्यकर्ताओं को, सामान्य लोगों को जो प्रोत्साहित किया जाता, आज अनेक विरोधी पक्ष के नेता भी ये बोलते हैं कि गडकरी जी कार्यकर्ता निर्माण करने वाली फैक्ट्री है। वो इसीलिए बोलते कि गडकरी जी ने कभी किसी की जात नहीं देखा, कभी कौन है उससे पूछा नहीं, और कभी भी गए तो उसके सद्भावना के साथ उनके आमने सामने चर्चा होती, मीटिंगें होती, उनके प्रश्न छुड़ाने का काम होता। और ये कोई कर सकता है तो ये सामान्य जनता में से आया हुआ व्यक्ति ही ये कर सकता है और उसका उदाहरण गडकरी जी है।
विपक्ष अपने दावे कर रहा है, हाल ही में कांग्रेस एकजुट होने के चित्र दिखाई दे रहे हैं, जो गुटबाजी का हमेशा शिकार हुआ करती थी। विकास ठाकरे उनके खिलाफ मैदान में उतर सकते हैं। कितने सक्षम उम्मीदवार मानते हैं नितिन गडकरी के खिलाफ?
नहीं, कांग्रेस एक संग रहे इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं। कांग्रेस का इतिहास NAGPUR शहर वासियों को मालूम है कि किस प्रकार की टांगे खींच खींच के खींच खींच के कांग्रेस का खात्मा करने का काम ही कांग्रेस वालों ने किया। जनता ने भी उनका खात्मा कर दिया, क्योंकि ये सिर्फ लोगों को फोटो बता के वोट लेने का काम करते थे। वो जमाना गया, अभी इंदिरा गांधी की फ़ोटो बताना और वोट लेना वो जमाना गया। अभी जो काम करेगा उसी को लोग सलाम करते हैं, जो डेवलपमेंट करेगा उसी को लोग नमस्कार करते हैं। और इसलिए जो, जो NAGPUR शहर की जो कांग्रेस की जो, जो प्रमुख मंडली है, जो कुछ दिन पहले माजी खासदार के घर में बैठी थी और उसमें सूचक और अनुमोदक करके नितिन राउत और सतीश चतुर्वेदी ने नाम सोचा है। अरे इन दोनों नेताओं में अगर हिम्मत थी तो खुद गडकरी जी के सामने लड़ना था। विकास ठाकरे ये अनेक बार, वो मेरे मित्र है, लेकिन विकास ठाकरे ने अनेक बार बोला है कि मैं लोकसभा का कैंडिडेट नहीं, मुझे लोकसभा का चुनाव लड़ना नहीं है। अभी भी चार दिन उन्होंने पहले बोला कि नेतृत्व ने बड़े नेताओं ने चुनाव लड़ना चाहिए। इस प्रकार का वर्षन अभी उन्होंने दो, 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 दो तीन दिन पहले किया है। और इसीलिए कोई गडकरी जी के सामने लड़ने के इच्छुक नहीं है। कोई ना, पिछले उन्नीस में भी आपने देखे बाहर, बाहर का आयात किया हुआ NAGPUR में लाया था, उसके क्या हाल हुए वो भी हम सबको मालूम है। और इसीलिए गडकरी जी ने जो शहर के अंदर काम करके बताया, जो शहर का चित्र बदल, बद, बदल करके बताया। इतने बड़े पैमाने पर यहाँ प्रोजेक्ट आए। आज NAGPUR शहर नंबर वन दे, देश के अंदर विकास का मॉडल के रूप में आज NAGPUR शहर को देखा जाता है और इसीलिए कोई कांग्रेसी मैदान में उतरने के इच्छुक नहीं है। अभी किसी को तो अभी बलि का बकरा बनाने का काम ये कांग्रेस का नेतृत्व कर रहा है और जिन्होंने अनुमोदक सूचक किया है, हमारी तो इच्छा है कि वो दोनों नेताओं में से कोई तो आए सामने, कोई तो लड़े, क्योंकि तुमने इतने साल NAGPUR शहर के अंदर राज किया, तुमने इतने साल NAGPUR शहर का ने-, नेतृत्व महाराष्ट्र के मंत्रिमंडल में तो तुम थे, तो तुम क्यों नहीं लड़ रहे, तो तुम क्यों पीछे भाग रहे? और इसीलिए लड़ाई हो तो जरा म-, लड़ाई के सामने का भी आदमी अच्छा रहे तो जरा वो भी लड़ाई में म-, मज़ा आती है। लेकिन जो व्यक्ति दस बार बोल रहा है कि मुझे लड़ना नहीं है, मैं लोकसभा का कैंडिडेट ने नहीं हूँ, उसको ज़बरदस्ती उतारने का काम ये कांग्रेस वाले कर रहे हैं और वो जो उम्मीदवार रहेगा उसको भी मालूम है कि उसका भविष्य आगे क्या है।
एक अंतिम सवाल, अ, किन मुद्दों को लेकर, अ, नितिन गडकरी के प्रचार में आप खुद, अ, मैदान में उतरेंगे?
मैं खुद ही मैदान के ऊपर उतरा हुआ हूँ। हमारे सभी प्रमुख कार्यकर्ता मैदान के अंदर उतरे हुए हैं। हम कंटिन्यू भारतीय जनता पार्टी का काम पूर्व NAGPUR में हमारे, हमारे शु-, हमारे यहाँ शुरू है। हमने बूथ, बूथ की भी योजना किया है। हमने पन्ना प्रमुख के रूप में भी सभी कार्यकर्ताओं को जवाबदारी दिया है। मैंने खुद, मैं जिस सतरंजीपुरा में रहता हूँ जहाँ आप मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं, मैं उस भाग एक सौ बावन नंबर का मैं, मेरा भाग नंबर है और पाँच सौ बावे, बावन नंबर का मेरा पेज प्रमुख है। मुझे भी हमारे प्रमुख कार्यकर्ताओं ने मुझे भी साठ म-, मतों की जवाबदारी दिया है। मैं भी उन्नीस तारीख तक चार पाँच, चार पाँच बार उनके घर में जाऊंगा, उनके मोबाइल नंबर लाऊंगा और हर बूथ के अंदर जितने पन्ने रहते हैं उतने पन्ने के प्रमुख हमने बनाने का काम किया और कंटिन्यू उसकी बैठकें चालू है। भारतीय जनता पार्टी की बैठकें चालू है, युवा मोर्चे की बैठकें चालू है, महिला आघाड़ी की बैठकें चालू है। हम इलेक्शन के मोड में कंटिन्यू है और उन्नीस तारीख तक जब तक कमल के ऊपर सबकी बटन दबती नहीं, जब तक हमारा, हमारे सभी कार्यकर्ता सक्रिय रूप से काम करेंगे।
कितना भाग्यशाली मानते हैं कि नितिन गडकरी जैसे नेता का आप प्रचार कर रहे हैं, वो भी NAGPUR के, वो आपके नेता हैं?
नहीं नहीं, सवाल ही नहीं आता ना। नितिन जी ये हमारे लिए सबके लिए भाग्यशाली नेता है, क्योंकि गडकरी साहब ने हमारे जैसे हजारों लाखों कार्यकर्ताओं को बनाने का काम किया। जो जीरो थे उनको हीरो बनाने का काम किसी ने किया होगा तो आज नितिन जी ने किया। हर पार्टी का व्यक्ति बोलता है, विपक्ष के लो, लोग भी बोलते हैं कि नितिन जी गडकरी ये कार्यकर्ता फैक्ट्री बनाने की, फैक्ट्री बनाने वाली, अ, कंपनी है करके खुद अनेक लोग बोलते हैं। और नितिन जी ने अनेक कार्यकर्ताओं का कभी उन्होंने ऐसा विचार भी नहीं किया, कभी वो पूछते भी नहीं तू कौन से समाज का है, तू कौन से जात का है, कौन से पार्टी का है। आया हुआ व्यक्ति अपने घर से हंस के कैसे जाए, आए हुए व्यक्ति का काम कैसा हो और कार्यकर्ता अपना आगे कैसा बढ़े। तुम भारतीय जनता पार्टी में देखो, कहीं से आयात करके कोई NAGPUR शहर के अंदर कोई राजकारण नहीं करता। कोई NAGPUR शहर के अंदर बाहर से आए हुए व्यक्ति को कोई प्रोत्साहित नहीं करता। वो कांग्रेस के अंदर है, बाहर का कहीं का भी लाके दड़पन लाके खड़ा कर देना है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का कोई भी सामान्य कार्यकर्ता हो वही काम करता है। और भारतीय जनता पार्टी का सामान्य नेतृत्व के माध्यम से गडकरी जी भी उनका मान सम्मान करते हैं और इसीलिए सभी कार्यकर्ता बड़े जोश।